बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। कोरोना से संबंधित है। Yes, start. कोरोना वायरस से लड़ने में भारत की दिखती कामयाबी जितनी सुखद लग रही है, उतनी ही उत्साहजनक भी है। भारत में अभी बासठ लोगों को ही कोरोना टीका लगा है, लेकिन तब भी कोरोना संक्रमण संक्रमण का काबू में आते दिखना अनायास ही आकर्षण का केंद्र बन रहा है। पिछले साल सितंबर के महीने में एक समय वह भी था जब लगभग हर दिन देश में एक लाख से ज़्यादा कोरोना मरीज मिल रहे थे। अब प्रतिदिन करीब दस हज़ार मामलों का सामने आना एक महत्वपूर्ण संकट है। आंकड़ों के हिसाब से देखें तो 130 करोड़ की आबादी वाला विशाल भारत कोरोना मामलों को न्यूनतम स्तर पर ले आया है। सितंबर के बाद गिरावट का क्रम शुरू हुआ और अब जो स्थिति है वह वैज्ञानिकों को हैरान कर रही है। भारत में जब कोरोना ने <clears throat> गति पकड़ी थी तब पूरी दुनिया में चिंता थी कि भारत अपने कमज़ोर स्वास्थ्य ढांचे के साथ कैसे मुकाबला करेगा। हम <clears throat> कोरोना संक्रमण में संक्रमण में लगभग शीर्ष पर पहुँच गए थे, लेकिन आखिर क्या हुआ कि यहाँ कोरोना सिमटने लगा। अब देखना है कि जैसे कोरोना परिवार की अन्य बीमारियाँ सार्स और मर्स अचानक खराब हो गई, क्या कोरोना भी अचानक गायब हो सकता है? वैज्ञानिक अच्छी तरह जानते हैं कि <clears throat> भारत में न तो कोरोना जाँच कम हुई है और न सार्वजनिक स्थानों पर सावधानी, फिर भी मरीजों की संख्या कम हुई है और अब अस्पताल भी दबाव में नहीं है। ऐसी स्थिति में सामान्य मरीजों का भी इलाज शुरू हो गया है। ऐसे अनेक संस्थान और वैज्ञानिक हैं जो भारत में कोरोना की पड़ताल कर रहे हैं। इसमें यह जानने की कोशिश भी <clears throat> शामिल है कि भारत में कोरोना को काबू करने के लिए क्या-क्या किया। यह बिल्कुल सही है कि भारत में ऐसे बहुत से इलाके हैं जहां कोरोना दिशा निर्देशों का पालन कड़ाई से की गई है।
लेकिन बहुत विशाल क्षेत्र ऐसा भी है जहाँ पर लोगों ने कोरोना को बहुत गंभीरता से नहीं लिया। <clears throat> गनीमत रही कि महानगरों की तरह गाँवों में नहीं फैला। सवाल है कि क्या शहर में रहने वाले लोगों की तुलना में गाँव में रहने वालों की रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा बेहतर होती है? क्या उन इलाकों में कोरोना ने ज़्यादा आतंक <clears throat> फैलाया जो तुलनात्मक रूप से विकसित या कुछ संपन्न थे? कोरोना के अनुभवों के बाद भारत में सुरक्षित जीवन शैली को लेकर भी अध्ययन जरूरी है। जिन इलाकों में कोरोना नहीं फैला <clears throat> और जिन इलाकों में खूब फैला, दोनों ही जगह गहराई से अध्ययन करने की ज़रूरत है। भारत की जलवायु को भी एक बड़ी वजह माना जा रहा है। विशेषज्ञ बता रहे हैं कि ठंडी और शुष्क जगहों पर वायरस हवा में ज़्यादा देर तक सक्रिय रहता है। गर्म पानी और नमी वाली जगहों पर वायरस ज़्यादा सक्रिय नहीं रह पाता। बंद जगहों की अपेक्षा खुली जगह ज़्यादा सुरक्षित है। एक बड़ी वजह भारत में युवाओं की आज़ादी भी है। भारत में आधी से ज़्यादा आबादी 25 साल से कम उम्र की है और महज छः प्रतिशत आबादी पैंसठ साल से ज़्यादा उम्र के लोगों की है। तो भारत की अच्छी भौगोलिक स्थिति और आबादी दोनों पर अध्ययन जरूरी है ताकि भारत को सेहतमंद बनाया जा सके। कुछ और दिन की सावधानी से भारत कोरोना को काबू में कर लेगा और शायद ज़्यादातर लोगों को टीकाकरण की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। धन्यवाद।